चैनपुर की दिव्यांग बेटी असुंता टोप्पो ने मलेशिया में आयोजित Bharat Malaysia para throw ball प्रतियोगिता में भारत को स्वर्ण पदक दिलाकर एक नया कीर्तिमान स्थापित किया है। असुंता के स्वर्ण पदक के साथ स्वदेश लौटने पर झामुमो के जिला उपाध्यक्ष सह बेंदोरा पंचायत के मुखिया सुशील दीपक मिंज ने फोन कर बधाई एवं शुभकामनाएं दी। उन्होंने बताया कि असुंता टोप्पो दिव्यांगता को कभी बाध्य नहीं बनने दिया। वह हमेशा अपनी मेहनत और काबिलियत के बलबूते नई नई बुलंदियों को छू रही है। इससे पूर्व भारत नेपाल पैरा थ्रो बॉल प्रतियोगिता में भी बेहतर प्रदर्शन करते हुए देश के लिए स्वर्ण पदक हासिल किया था, जिसके बाद मलेशिया जाकर भी न सिर्फ चैनपुर गुमला झारखंड बल्कि पूरे भारतवर्ष का नाम रोशन किया है। साथ ही साबित किया है कि हौसले बुलंद हो तो परिस्थिति सफलता का रास्ता नहीं रोक सकती। असुंता टोप्पो हमारे क्षेत्र के खिलाड़ियों के लिए प्रेरणा है, जिन्होंने हर बाधा और मुश्किल परिस्थितियों को पीछे छोड़ते हुए कड़ी मेहनत और खेल के प्रति अपने जुनून से अपनी मंजिल को पा रही है। चैनपुर प्रखंड अंतर्गत छतरपुर गांव की रहने वाली अनाथ दिव्यांग असुंता टोप्पो के पिता जेवियर टोप्पो और माता कटरीना टोप्पो की मृत्यु तभी हो गई थी जब असुंता छोटी थी। इसके बाद घर की आर्थिक स्थिति खराब रहने के बावजूद पढ़ाई के प्रति उसकी रुचि के कारण उसने दिव्यांगता पेंशन से अपना गुजारा करते हुए पीजी तक की पढ़ाई पूरी की। इधर फोन पर असुंता टोप्पो ने मलेशिया खेलने जाने के लिए मदद करने वाले लोगों का भी आभार प्रकट किया है। असुंता टोप्पो ने बताया कि मलेशिया जाने के लिए मेरे पास पैसे नहीं थे, मैं आर्थिक तंगी से जूझ रही थी। जिस समय मैंने पैरा थ्री बॉल प्रतियोगिता में भाग लेने लेने से दूरी बना ली थी, जिसके बाद मैंने इसकी जानकारी झामुमो के जिला उपाध्यक्ष सह बेंदोरा पंचायत के मुखिया सुशील दीपक मिंज दी, जिसके बाद वह मुझे ढाढ़स बांधते हुए मदद करने का भरोसा दिलाया और उपायुक्त से मिलने के लिए कहा और मेरी समस्याओं को विभिन्न समाचार पत्रों में प्रमुखता से प्रकाशित किया गया। तदुपरांत मदद के लिए कई हाथ आगे आए, जिसमें मैं विशेष रूप से बेंदोरा के मुखिया सुशील दीपक मिंज, जारी के जिप सदस्य दिलीप बड़ाई, चैनपुर के कमल तिर्की व सभी मीडिया कर्मियों का आभार प्रकट करती हूं, जिन्होंने मुझे मेरी मंजिल तक पहुंचने के लिए भरपूर सहयोग दिया। असुंता का खेल के प्रति बहुत जुनून था और उसके इस जुनून को उड़ान मिली कोच मुकेश कंचन से मिलने के बाद, जो कि para Olympic association of Jharkhand के व्यवस्थापक भी है। मुकेश कंचन के साथ रांची के मोराबादी स्टेडियम में अभ्यास करने के बाद असुंता घर पर भी अपना अभ्यास करती थी। कोच मुकेश कंचन बताते हैं कि संसाधन के नाम पर कुछ भी नहीं था, पर एक विश्वास था कि दिव्यांगजनों को अवसर मिले तो वह भी बुलंदी को सकते हैं और इसी विश्वास से उन्हें आज के स्तर तक पहुंचाया। साथ में दूसरे दिव्यांग साथियों को भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलवाई।
चैनपुर की असुंता टोप्पो अभी मलेशिया जाके इंटरनेशनल पारा थ्रो बॉल में शामिल हुई और उन्होंने गोल्ड मेडल जीत के आया है। बड़ा खुशी हो रही है और इस क्षेत्र के लोग बधाई दे रहे हैं। मैं व्यक्तिगत रूप से उन्हें फ़ोन पर बधाई और शुभकामनाएं दी और मैं ये कहना चाहूँगा कि दिव्यांग है बावजूद उन्हें कहीं किसी प्रकार कोई दिक्कत नहीं हुई है। कड़ी मेहनत और लगन से अगर कोई आदमी मेहनत करे तो निश्चित रूप से मुकाम तक पहुंच सकता है। सुशील दीपक मिंज, झामुमो जिला उपाध्यक्ष।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।